किचन में मौजूद ये एक चीज़ आज से ही खाना शुरू कर दीजिए, आंखों की कमजोरी नहीं होगी, बॉडी के अंदर आपके जितना भी कोलेस्ट्रॉल बढ़ा हुआ है वो कम होगा, गुड कोलेस्ट्रॉल प्रमोट होगा, नसों का ब्लॉकेज खुलेगा और कभी भी शरीर में खून की कमी नहीं होगी, किडनी और लीवर की सफाई होगी, आपकी स्किन पर ग्लो आएगा, आपके शरीर को ढेर सारे लाभ मिलेंगे। आज हम जिस चीज़ के बारे में बात कर रहे हैं उसके सैकड़ों फायदे हैं। किसी एक वीडियो में उसके बारे में जानकारी देना बेहद मुश्किल है। ये आपके किचन में ही अवेलेबल है, लेकिन इसका सही तरीके से इस्तेमाल लोग नहीं कर पाते हैं। आज हम जो भी चीज़ आपको बताने वाले हैं इसकी सबसे ख़ास बात ये है कि आप इसे कच्चा खाएं, इसे पका कर खाएं, गर्म करके खाएं, ठंडा खाएं, सभी तरीके से ये आपको सिर्फ और सिर्फ फ़ायदा करेगा, क्योंकि गर्म करने के बाद भी इसके पोषक तत्व ख़त्म नहीं होते हैं। चलिए जान लेते हैं कि आज हम किस इंग्रेडिएंट के बारे में बात कर रहे हैं। उम्मीद करती हूँ आज की वीडियो आपको बेहद पसंद आएगी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें और इसे सभी के साथ में शेयर करें। नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं आपकी होस्ट एंड दोस्त मधु, एक सर्टिफाइड डाइटिशियन और एक नेचुरोपैथ। आज आपके साथ आपके किचन में अवेलेबल टमाटर के बारे में बात करने वाली हूँ। आप सोचेंगे ये तो बहुत ही आम है, इसका इस्तेमाल हम अक्सर करते हैं, तो इसके बारे में विशेष क्या है? विशेष आपको तभी पता चलेगा जब आप वीडियो को ध्यान से देखेंगे। टमाटर के अंदर पोषक तत्वों का भंडार होता है। इसके अंदर इतने सारे पोषक तत्व पाए जाते हैं कि किसी एक सब्जी में इतने पोषक तत्व मिलना बहुत मुश्किल है। कुछ लोग इसे सब्जी कहते हैं, लेकिन कुछ लोग इसे फल की श्रेणी में शामिल करते हैं, क्योंकि इसमें फल वाले तत्व भी होते हैं और इसमें सब्जियों वाले पोषक तत्व भी होते हैं, इसलिए आप कह सकते हैं कि इसे दोनों तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है। अगर हम इसके पोषक तत्वों की बात करें तो इसमें फास्फोरस पाया जाता है, आयरन होता है, कैल्शियम होता है, फाइबर पाया जाता है, मैग्नीशियम है, सोडियम है, पोटेशियम है और भी ढेर सारे पोषक तत्व इसमें पाए जाते हैं, जिसकी लिस्ट यहाँ स्क्रीन पर आप आसानी से देख सकते हैं। टमाटर इतना गुणकारी है कि इसे सुपर फूड की श्रेणी में रखा जाता है। आयुर्वेद हो या फिर आजकल का साइंस, हर तरीके से सभी लोग रिसर्च करके यही बताते हैं कि टमाटर का इस्तेमाल करना हमारे शरीर के लिए बेहद फायदेमंद है। लेकिन वहीं एक सबसे बड़ी गलती जो हमारे किचन में अक्सर की जाती है वो ये कि हमें यही नहीं पता है कि हमें किस टमाटर का इस्तेमाल करना चाहिए। मार्केट में चमकीला दिखने वाला सुंदर सा लंबा लंबा जो टमाटर आता है वो हमारे शरीर के लिए बिल्कुल भी फायदेमंद नहीं है। देसी जो टमाटर आता है, जो गोल होते हैं, छोटे-छोटे होते हैं, वो टमाटर हमारे शरीर को ज़्यादा फायदा करते हैं।
देसी टमाटर के अंदर पाए जाने वाले जो पोषक तत्व होते हैं वही हमारे शरीर के अनुरूप हमारी प्रकृति पर कार्य करते हैं, जो हमें पूरे फायदे देते हैं। वहीं पर जो हाइब्रिड आप कह सकते हैं जो आता है टमाटर, वो हमारे शरीर की प्रकृति के हिसाब से नहीं होता, इसलिए उसे खाने के फायदे हमें नहीं मिलते हैं। सबसे पहला फायदा होता है आपके दांतों और आपकी हड्डियों के लिए। एनसीबीआई की एक रिपोर्ट के अनुसार अगर आप टमाटर को अपनी डाइट में शामिल करते हैं और रोज़ाना अपनी डाइट में एक या दो टमाटर इस्तेमाल करते हैं तो इससे आपकी हड्डियां कमज़ोर नहीं होती हैं, आपके दांत कमज़ोर नहीं होते हैं। रीज़न है इसमें लाइकोपिन और साथ में कैल्शियम भरपूर मात्रा में होता है, जो कि हमारे दांतों को मजबूती देता है और साथ में हमारी हड्डियों को भी मजबूत करता है। तो अगर आपको अपने दांतों को स्वस्थ रखना है, हड्डियों को मजबूत रखना है, तो आप टमाटर को अपनी डाइट में ज़रूर शामिल कीजिएगा। इसमें आयरन, विटामिन सी और एंटीऑक्सीडेंट भरपूर मात्रा में होते हैं, जिसका सबसे बड़ा फायदा हमारी आंखों के लिए होता है। अगर आपकी आंखें कमज़ोर हैं तो आपको रोज़ाना अपनी डाइट में एक से दो टमाटर कच्चे स्वरूप में या पकाकर भी सूप के रूप में भी आप ले सकते हैं। इस तरीके से अगर आप इसे अपनी डाइट में शामिल करते हैं तो इससे आपकी आंखों की रोशनी बढ़ती है, आंखों के आसपास जो छोटी-छोटी मांसपेशियां होती हैं उन्हें बल मिलता है और मोतियाबिंद और रतौंधी की समस्या में भी आपको काफ़ी लाभ मिलता है। अगर आपके बच्चे छोटे हैं और उनका चश्मे का नंबर बढ़ता चला जा रहा है तो ऐसे में भी टमाटर अगर आप उनकी डाइट में शामिल करते हैं और साथ में टमाटर के साथ दो या तीन काली मिर्च भी उनको देते हैं, चाहे सूप में डाल करके दे दें, चाहे जूस में उसका काली मिर्च का पाउडर डाल के दे दें, तो इससे बच्चों की आंखों की रोशनी बहुत तेज़ी से बढ़ती है और चश्मे का नंबर भी कम होने लगता है। एनसीबीआई की एक रिपोर्ट के अनुसार अगर आप अपने वजन को कम करना चाहते हैं और खासकर बेली फैट को कम करना चाहते हैं तो ऐसे में टमाटर को सलाद के रूप में अपनी डाइट में ज़रूर शामिल करें। इसमें भरपूर मात्रा में फाइबर होता है, जिसकी वजह से आपको जल्दी जल्दी भूख नहीं लगती है। अच्छी मात्रा में ऊर्जा और पानी होता है जो कि आपको डिहाइड्रेशन से बचाता है और आपको अपने वजन को नियंत्रित करने में काफ़ी आसानी होती है। टमाटर के अंदर नारंगीन नाम का एक कंपाउंड पाया जाता है जो कि बॉडी पर एंटी डायबिटिक प्रभाव डालता है, जिसकी वजह से जिन्हें डायबिटीज की समस्या है वो लोग अगर इसे अपनी डाइट में शामिल करते हैं, इससे उनके शरीर में पानी की कमी नहीं होती है, बॉडी में जितने भी टॉक्सिन्स होते हैं वो इजीली क्लियर हो जाते हैं और साथ ही साथ आपकी पेनक्रियाज भी एक्टिवेट रहती हैं और आपके शरीर में ग्लूकोज की मात्रा भी नियंत्रित होती है। इसमें मौजूद बीटा कैरोटीन, साथ में इसके अंदर जो पाया जाता है विटामिन सी और एंटीऑक्सीडेंट, ये इसको इतना शक्तिशाली और इतना पावरफुल बनाते हैं कि जब आप इसका इस्तेमाल करते हैं तो बॉडी के अंदर जो है जितने भी टॉक्सिन्स हैं वो इजीली क्लियर हो जाते हैं। साथ ही साथ जब आप इसे अपनी डाइट में शामिल करते हैं तो ये कैंसर सेल्स को मारने का काम भी करता है। तो अगर आप कैंसर से बचना चाहते हैं तो ऐसे में भी आप अपनी डाइट में टमाटर का सेवन ज़रूर करें। टमाटर के अंदर कई सारे कैरोटीनॉइड्स, फाइबर और आयरन, कैल्शियम और बहुत सारे पोषक तत्व और साथ में बीटा कैरोटीन पाया जाता है, जो कि सबसे ज़्यादा फायदा करता है हाई ब्लड प्रेशर वालों के लिए।
अगर आपकी नसों में ब्लॉकेज है या फिर आपको ब्लड प्रेशर से रिलेटेड कोई समस्या है तो ऐसे में सलाद के रूप में टमाटर को खाना आपके शरीर के लिए बेहद फायदेमंद होता है। टमाटर में एंटी इन्फ्लामेटरी तत्व पाए जाते हैं जो कि शरीर से सूजन और दर्द को कम करने में काफ़ी मदद करते हैं। इसके अलावा अगर जोड़ों के दर्द की समस्या है तो अगर टमाटर का जूस निकालकर उसमें थोड़ी मात्रा में सौंठ और काली मिर्च का पाउडर मिला करके इसका इस्तेमाल किया जाए तो ये जोड़ों के दर्द में भी आपको काफ़ी लाभ देता है। अक्सर देखा गया है जिन्हें गठिया की दिक्कत रहती है, अर्थराइटिस रहती है, उनके शरीर में आयरन की कमी रहती है, कैल्शियम की कमी रहती है। तो इसके अंदर यानी कि जो हमारा टमाटर है इसमें आयरन और कैल्शियम भरपूर मात्रा में है। तो अगर आप इसे सौंठ और काली मिर्च के साथ लेते हैं तो ये दर्द और सूजन भी कम करेगा, शरीर में खून की कमी को भी पूरा करता है। इसमें पोटेशियम, फ्लेवोनॉइड्स और बीटा कैरोटीन और लाइकोपिन पाया जाता है जो कि इसको इतना पावरफुल बनाता है कि जिसकी वजह से अगर आप अपने हार्ट को हेल्दी रखना चाहते हैं, नसों के ब्लॉकेज से बचना चाहते हैं, तो ये आपको बल देता है, आपके शरीर में कोलेस्ट्रॉल को नियंत्रित करता है, जिससे आपका हार्ट हेल्दी रहता है। इसमें मौजूद लाइकोपिन जो होता है ये खून के थक्के बनने से रोकता है। तो अगर आपको ब्लड को पतला करना है या गाढ़े ब्लड की दिक्कत है तो ऐसे में भी इसका इस्तेमाल आपके लिए बेहद फायदेमंद रहता है। ये आपके लीवर के लिए बहुत अच्छा होता है। इसमें हेपेटोप्रोटेक्टिव तत्व पाए जाते हैं जो कि लीवर को मजबूती देते हैं, लीवर को क्लींस करने का काम करते हैं और इसमें मौजूद जितने भी पोषक तत्व हैं ये आपके लीवर को डिटॉक्सीफाई करके उसको मजबूत बनाते हैं, जिससे आपका डाइजेशन अच्छा रहता है, आपके शरीर को बल मिलता है। ये आपकी स्किन के लिए अच्छा है, आपके खून के लिए अच्छा है, बॉडी को डिटॉक्स करने के लिए अच्छा है, शरीर में पोषक तत्वों की कमी को पूरा करने के लिए अच्छा है, आपके बालों के लिए अच्छा है। आपकी स्किन पर अगर आप इसको रब करते हैं तो आपकी स्किन में ग्लो आता है, खाते हैं तो ग्लो आता है। तो अब बात करेंगे, हमने बहुत सारे इसके फ़ायदों के बारे में बात कर ली और भी बहुत सारे इसके फ़ायदे हैं, लेकिन सबसे पहले जान लेते हैं ये चीज़ कि देखिए अगर आप इसे इस्तेमाल कर रहे हैं तो किस तरीके से इस्तेमाल करना ज़्यादा सही रहता है। हम अक्सर टमाटर को अपने खाने में जब हम खाना खाते हैं उसमें ग्रेवी बनाने के लिए इस्तेमाल करते हैं। आपको बता दूं जब ये इतनी सारी चीज़ों के साथ मिलता है तो इसके पोषक तत्व कम हो जाते हैं और इसके पूरे बेनिफिट्स जो आपको मिलने चाहिए वो नहीं मिल पाते हैं। तो सबसे बेस्ट तरीका रहता है या तो आप इसे कच्चा खाएं, दूसरा या इसका जूस बनाकर लें, तीसरा इसका सूप बनाकर लें, ताकि बहुत कम कम मसालों के साथ आप इसे गर्म या ठंडे या कच्चे जिस भी स्वरूप में खाना चाहें इसके पूरे पोषक तत्व ले सकें। अब एक बहुत सारे लोगों का ये सवाल आता है कि हमें पथरी की समस्या है, ऐसे में क्या हम टमाटर का सेवन कर सकते हैं? आपको बता दें टमाटर के जो बीज होते हैं वो डाइजेस्टेड नहीं होते हैं, जैसे भिंडी के बीज नहीं होते हैं, अमरूद के बीज नहीं होते हैं, वो हमारे मल के द्वारा वैसे ही निकलते हैं जैसे हमने खाए होते हैं। तो इसीलिए पथरी की समस्या में इसे खाने से मनाही करी जाती है। पर वहीं पर अगर आप इसके बीज को सेपरेट कर दें, बाहर निकाल दें और इसके पल्प को, इसके गूदे को खाएं तो ये आपको फ़ायदा करता है, आपकी बॉडी से टॉक्सिन्स को क्लियर करता है, आपकी किडनी की सफाई करने में भी आपको मदद करता है, जिससे कई बार ऐसा होता है कैल्शियम से अगर पथरी बनी है तो वो भी टूट कर निकल जाती है। हालांकि सभी के लिए बेहद फ़ायदेमंद है, पर अगर आपको टमाटर से कोई एलर्जी है, आपको डाइजेस्ट नहीं होता है या टमाटर खाने के बाद पेट में दर्द या मरोड़ रहती है, तो ऐसे में आप इसे अवॉइड करें। कोई गंभीर समस्या हो तो पहले अपने डॉक्टर की सलाह लें। उम्मीद करती हूँ आज की ये जानकारी आपको बेहद पसंद आई होगी। अगर अच्छी लगी है तो लाइक करें और इसे सभी के साथ में शेयर करें। चलिए फिर मिलेंगे किसी नई जानकारी के साथ, तब तक अपना ख्याल रखें, अपनों का ख्याल रखें और हंसते मुस्कुराते रहें। Stay healthy, stay happy, bye bye, नमस्कार।